Hello guys, welcome to our YouTube channel. तो देखिए, मैं आपका दोस्त अभय आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम लेकर आए हैं वीडियो जिसमें हम बात करने वाले हैं जो दिल्ली यूनिवर्सिटी सोल के Semester 1 के एग्जामिनेशन होने वाले हैं फरवरी मार्च 2023 में। तो मैं भी आप लोगों की प्रिपरेशन तो अच्छी चली रही होगी। आज मैं लेकर आया हूं टॉपिक जिसमें हम बात करने वाले हैं कि इन एग्जामिनेशन में पास होने के लिए हमें कितने मार्क्स की ज़रूरत होगी, मतलब पासिंग क्राइटेरिया क्या होने वाला है इन एग्जामिनेशन में। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी आज की वीडियो और देखते हैं what is the passing criteria for clearing Semester 1 examination for all under graduated courses. जितने भी अंडर ग्रेजुएट के कोर्स हैं उन सभी के लिए ये पासिंग क्राइटेरिया है, किसी पर्टिकुलर स्ट्रीम के लिए नहीं कि बीकॉम वाले, बीए वाले या बीएससी वाले कोई, ये सभी के लिए है। सभी को पास होने के लिए इतने मार्क्स की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी वीडियो और देखते हैं इस क्राइटेरिया को। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें इस टाइप के इंपॉर्टेंट और अपडेट्स के लिए, और वीडियोस को लाइक करना ना भूलें, वीडियो को शेयर करते रहें। तो चलिए अब शुरू करते हैं। जो आप लोगों का पासिंग क्राइटेरिया होने वाला है वो होने वाला है 40% इन ईच सब्जेक्ट। मतलब आपको सब्जेक्ट वाइज पास होने के लिए 40% मार्क्स लाने होंगे हर सब्जेक्ट में, और अगर आप सब्जेक्ट वाइज पास हो जाते हैं तो आपका ओवरऑल रिजल्ट भी पास कर दिया जाएगा। ठीक है, ये तो हो गई 40 परसेंटेज की फॉर्म में बात। अब हम बात कर लेते हैं कि आपको मार्क्स कितने लाने होंगे। तो देखिए, जो आपकी कैटेगरी है सब्जेक्ट्स की, डीएससी के अंदर जितने भी आपके मेन कोर वाले सब्जेक्ट हैं और जनरल इलेक्टिव की कैटेगरी है जो, उसमें जितने भी सब्जेक्ट हैं उनका आपका एग्जाम होने वाला है 75 मार्क्स का। तो उसमें आपको क्लियर करने के लिए 40% ऑफ 75 हो जाते हैं हमारे 30 मार्क्स। तो आपको 30 मार्क्स लाने होंगे डीएससी और जनरल इलेक्टिव के सब्जेक्ट्स में। उसके अलावा आपकी और कैटेगरी है वीएससी की, एसईसी की और एईसी की। ये जो सब्जेक्ट आएंगे, इनमें जो सब्जेक्ट आएंगे इस कैटेगरी में, उनके जो एग्जाम आने वाले हैं वो आएंगे आपके 50 मार्क्स के, और उन्हें क्लियर करने के लिए आपको 40% ऑफ 50 मीन्स 20 मार्क्स आपको लेकर आने पड़ेंगे इन एग्जाम्स को क्लियर करने के लिए। तो थर्टी परसेंट, थर्टी मार्क्स चाहिए आपको डीएससी और जनरल इलेक्टिव में, और बाकी जो वीएससी, एसईसी और एईसी की कैटेगरी है उसमें आपको चाहिए 20 मार्क्स क्लियर करने के लिए। अगर आप सब्जेक्ट वाइज क्लियर कर लेते हैं तो आपका जो ओवरऑल रिजल्ट होता है वो भी क्लियर हो जाएगा। तो देखिए, मैंने आपको पासिंग क्राइटेरिया बता दिया है इसमें कि आपको कितने कितने मार्क्स चाहिए क्लियर करने के लिए। मे बी ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रही होगी, आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दे, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें इस टाइप के और इंपॉर्टेंट कंटेंट के लिए। तब तक के लिए थैंक यू।